नमस्कार साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे पीली सरसों की खेती के बारे में, क्योंकि पीली सरसों की खेती का अब समय बिल्कुल करीब है और जिन भी किसान साथियों को पीली सरसों की बिजाई करनी है उन किसान भाइयों को अब अपने खेतों की तैयारियाँ करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि अगर हम 15 सितंबर से अपनी बिजाई करते हैं तो 15 सितंबर सही समय रहेगा और 15 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक हम इसकी बिजाई कर सकते हैं। बहुत से किसान भाई पूछना चाहते हैं कि पीली सरसों और काली सरसों में फ़र्क क्या है। तो पीली सरसों यहाँ पर अगर मैं तेलीय कंटेंट की बात करूँ तो हमें 44 से 45 परसेंट तक तेलीय कंटेंट दे देती है, और यदि काली सरसों की बात करूँ तो मात्र 33 परसेंट तक ही तेल मिल पाता है। यानी कि पीली सरसों बराबर पीली सरसों, ठीक है, पीली सरसों में हमारा जो तेल कंटेंट होगा वो होगा लगभग 43 परसेंट, ठीक है। एक क्विंटल में लगभग 43 लीटर तक हमारा पीली सरसों का तेल निकल जाता है। तो जिन भी किसान साथियों को अपने घर में पिलाई करने के लिए या तेल बनाने के हिसाब से बिजाई करनी है, क्योंकि बड़े स्केल पर किसान भाई एक बीघा दो बीघा सरसों इसलिए सिर्फ बिजाई करते हैं क्योंकि उन्हें अपने घर के खाने के लिए तेल की ज़रूरत होती है, तो उनके लिए पीली सरसों सबसे बेस्ट ऑप्शन है। उत्पादन की अगर मैं बात करूं तो डेढ़ क्विंटल प्रति एक बीघा के हिसाब से बड़े आसानी से हो जाती है, यानी कि आठ से नौ क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इजीली इसका उत्पादन ले सकते हैं। बहुत से किसान भाई पूछना चाहते हैं कि पीली सरसों की बुवाई का सही समय बिल्कुल एग्जैक्ट क्या रहता है, तो देखिए 15 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक आप बिजाई इसकी कर सकते हैं। बहुत से भाई पूछना चाहते हैं कि बीज की मात्रा क्या रखनी चाहिए, तो यदि आप पूर्ण में इसकी बिजाई कर रहे हैं तो दो किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से काफ़ी रहेगी, और यदि बुरकाव के हिसाब से छिट्टा विधि से बिजाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ढाई किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज ले सकते हैं। कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि जो बीज हम ले रहे हैं वो कंपनी का आ रहा है और ट्रीटेड सीड है, तो क्या ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी? हाँ, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि यहाँ पर आप बीज उपचार ज़रूर करें। एक एकड़ ज़मीन के लिए 100 ग्राम कोई भी फंगिसाइड ले आइए और 100 ग्राम फंगिसाइड से उस बीज को अच्छे प्रकार से ट्रीट कर दीजिए और उस फंगिसाइड को कोट कर दीजिए। इसमें कौन-कौन से फंगिसाइड हो सकते हैं? थीरम आप ले सकते हैं, मैनकोजेब हो सकता है या मेटालेक्सिल हो सकता है। इसके आप 100 ग्राम का पैकेट ले लीजिए और उससे आप लगभग पूरे बीज को, एक एकड़ ज़मीन के बीज को ट्रीट कर सकते हैं। और जो भी फंगिसाइड बचे उसे भी आप उसी के साथ में, बीज के साथ ही अपने खेत में बुरकाव कर दीजिए। इससे आपके दाने के ऊपर जो भी फंगिसाइड लग जाएगा वो पौधे में आगे चल के रस्ट जैसी बीमारियों को नहीं आने देता और वो आपको आगे बहुत मददगार साबित होगा। कुछ साथी पूछना चाहते हैं खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए, तो देखिए यूरिया खाद आप 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले लीजिए, और यदि आप डीएपी की बिजाई करना चाहते हैं तो डीएपी आपको 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से काफ़ी रहेगी। और यदि आप एसएसपी डालना चाहते हैं 100 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप बिजाई करें, वो पर्याप्त रहेगी।
अब कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि अगर डीएपी या एसएसपी का यहाँ पर हमारे पास में कोई विकल्प नहीं है तो हम क्या बिजाई कर सकते हैं। आप सरसों की खल 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लीजिए और यूरिया खाद 35 किलोग्राम के साथ मिक्स करिए और अपने खेत में छिट्टा दे दीजिए और उसके साथ में आप बिजाई कर लीजिए। खेत की तैयारी करने के लिए ये पर्याप्त खाद रहेंगे। दूसरा, इसका एक सस्ता विकल्प भी आप तैयार कर सकते हैं। क्या यहाँ पर यूरिया खाद आप 12 किलोग्राम ले लीजिए, उसके साथ डीएपी 8 किलोग्राम और पोटास 4 किलोग्राम, इन तीनों को एक जगह पानी के साथ में घोल बना लीजिए। पोटास ना भी हो तो आप यूरिया और डीएपी का घोल बना लीजिए, उसमें ह्यूमिक एसिड भी आप डाल सकते हो 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। अब इस खाद को सभी को पानी के साथ घोल बना लीजिए और घोल बनाने के साथ में अपने खेत में जब पलेवा कर रहे हो, पलेवा के समय पर आप पानी के साथ छोड़ दीजिए। इससे आपके खेत में पूरे में वो खाद फैल जाएगा और वो खाद पर्याप्त रहेगा। जितना आप छिट्टा विधि से उस खेत को देते हो, उसे पानी के साथ अगर घोल बनाकर चलाओगे तो वो पर्याप्त मात्रा में आपको यहाँ पर उत्पादन देने में सक्षम होगा। इस टाइप से लगे हुए खाद को आप ये समझ सकते हैं कि आपने बेसल डोज में खाद डाल दिया हो, ठीक है। कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि उन्होंने खेत में अभी जो धान की पुआल है उसकी जुताई करी हुई है, तो उनको वहाँ पर गिड़ार की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, दीमक आ सकती है, तो उससे कैसे निजात मिल सकती है। यहाँ पर यदि आप बिजाई कर रहे हैं और आपने पुआल की जुताई करी है तो दीमक आपके खेत में 100% आ सकती है। उससे बचाव करने के लिए आपके पास में जो विकल्प है वो रीजेंट एक अच्छा विकल्प है। तो रीजेंट आप इसके साथ में डाल सकते हैं। जो पहली आप डोज बिजाई में लगा रहे हो उसी में आप रीजेंट 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं, ये आपको बेहतर रिजल्ट देगा। कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि क्या बीज को भी कीटनाशक से ट्रीट किया जा सकता है। यदि आप फंगिसाइड से बीज को ट्रीट कर रहे हो, थीरम मैनकोजेब या मेटल एक्सल से, तो एक बारी आप फंगिसाइड से ट्रीट कर लीजिए कुछ समय के लिए, उसे एक रात छाँव में सुखा लीजिए। सुखाने के बाद में आप फिर कीटनाशक से ट्रीट करके अपने खेत में बिजाई कर सकते हैं और ये फंगिसाइड प्लस इंसेक्टिसाइड दोनों से आपका ट्रीट हो जाएगा। यहाँ पर कुछ साथियों का सवाल ये है कि कौन-कौन सी किस्में सही रहेंगी, क्योंकि बिजाई करने के समय पर किस्मों का चुनाव करना बड़ा ज़रूरी है। तो देखिए, पीली सरसों में तीन किस्में बड़ी महत्वपूर्ण हैं, जिसमें पीताम्बरी सरसों है, नरेंद्र सरसों है, के एटी एट है। दूसरा, आप यहाँ पर गोल्डी भी ले सकते हैं, सुपर गोल्डी भी ले सकते हैं, इनका भी ज़बरदस्त रिजल्ट देखने को मिलता है। और साथियों, यहाँ पर कुछ भाई पूछना चाहते हैं कि बीज की मात्रा अगर हम किसी भी किस्म की लें तो क्या ऊपर नीचे हो सकती है, क्योंकि हर एक कंपनी कहती है कि हमारे बीज की मात्रा इतनी रखिए। आप छिट्टा विधि से अगर बिजाई कर रहे हो 2.5 किलोग्राम और आप कूण में बिजाई कर रहे हो 2 किलोग्राम काफ़ी रहेगी, चाहे किसी भी कंपनी की है, ठीक है। अब बहुत से भाइयों का सवाल ये भी है कि बिजाई करने के बाद में हमें लगभग खरपतवार की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है, तो कितने समय में हम पेंडामेथिलिन वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पर आप बहत्तर घंटे के अंदर पेंडामेथिलिन एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर सकते हो और इसे आप 200 से 250 लीटर पानी के साथ मिला के स्प्रे कर दीजिए, इससे आपको बढ़िया रिजल्ट जरूर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर कुछ साथियों का सवाल यह है यदि वो पेंडामेथिलिन नहीं लगा पाए हैं तो उन्हें निराई गुड़ाई के बारे में कब सोचना है, खरपतवार को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। लगभग 11 से 12 दिन में आपका जो अंकुरण है वो बिल्कुल सुरक्षित हो जाता है, पौधे ज़मीन के ऊपर दिखाई देने लगते हैं और 15 से 20 दिन का जो समय रहता है वो ऐसी अवस्था होती है जिसमें खरपतवार भी दिखाई देने लगता है, पौधे भी आ जाते हैं। तो उस समय पर हम निराई के लिए जा सकते हैं और निराई हम अपने खेत में ईजिली करा सकते हैं। इससे यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलेगा कि जैसे ही हमारी निराई कंप्लीट होती है, पौधे में एक अच्छी एनर्जी आ जाती है और ऊर्जा के साथ में पौधा ऊपर बढ़ने लगता है। यहाँ पर जैसे ही 20 से 20 दिन का पौधा होता है उस समय पर हमें एक स्प्रे के थ्रू खाद देने की जरूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि यदि हम पहले पानी पर ही एक खाद लगाते हैं तो उस समय तक पौधे को जो पर्याप्त मात्रा में खाद चाहिए होते हैं वो नहीं मिल पाते, क्योंकि बेसल डोज हमारी पहले पानी पर जाकर लगती है और पहला पानी हमारा जब लगता है जबकि फूल बन रहा हो, लगभग 35 से 40 दिन की अवस्था में। तो अगर हमें पानी नहीं लगाना है और पानी लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती तो इस अवस्था में 20 से 30 दिन वाली अवस्था में जब पौधे में वनस्पतिक विकास हो रहा हो, उसकी वनस्पतिक अवस्था चल रही हो, उस समय पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए हमें एक स्प्रे की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर स्प्रे में हम क्या ले सकते हैं, 500 ग्राम यूरिया, यूरिया दानेदार ले लीजिए, उसे घोल बना लीजिए, 500 ग्राम काफ़ी रहेगा एक एकड़ ज़मीन के लिए। दूसरा, इसके साथ में आप 250 ग्राम ह्यूमिक एसिड ले लीजिए, ह्यूमिक एसिड यूरिया प्लस 250 ml क्लोरोपायरिफॉस आप स्प्रे के माध्यम से लगा सकते हैं। इससे हल्का छिट्टा जो कीट है वो भी खत्म हो जाएगा, यानी गिड़ार कोई पत्ते को अगर खा रही है वो खत्म हो जाएगी। दूसरा, आपके पौधे में एक नई एनर्जी आएगी, क्योंकि जब पानी लगाते हैं उस समय तक कोई पोषक तत्व तो पौधे को हम बाहर से नहीं दे पाते और पौधे में भी एनर्जी नहीं रहती, तो तना कमजोर रह जाता है। अब यहाँ पर जब हम स्प्रे कर देंगे तो कीट भी पौधे को परेशान नहीं करेगा, पौधे में एक अच्छी ग्रोथ रहेगी और तना भी उसका मोटा होकर निकलेगा। ठीक है, तो ये स्प्रे 20 से 30 दिन पर हमें ज़रूर दे देना चाहिए। इसके बाद में पहली सिंचाई का समय आता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण समय होता है और इतना ज़रूरी है हमारी फसल के लिए कि अगर हम इस समय पर एक अच्छी डोज लगा देते हैं तो हमारी पूरी फसल के उत्पादन को ये बढ़ा देती है, और अगर इस समय पर हम डोज ठीक नहीं लगा पाए तो हमारा उत्पादन डाउन होगा, ये गारंटेड है। साथियों, यहाँ पर यूरिया खाद 35 किलोग्राम के साथ ह्यूमिक एसिड 1 किलोग्राम जरूर डालिए। सरसों चाहे पीली हो चाहे काली हो, इस सरसों में आप ह्यूमिक एसिड का उपयोग करके देखिए, आपके पौधे जो बिल्कुल बहुत कमजोर हैं, बहुत हल्के दिखाई दे रहे हैं, ह्यूमिक एसिड लगने के 8 दिन के बाद में आपको रिजल्ट अलग ही दिखाई देंगे, जहां तक सरसों का सवाल है, क्योंकि सरसों के पौधे ह्यूमिक एसिड से बहुत तेजी से पत्तियों का, पत्तियों को बढ़ा लेते हैं, पत्तियों का आकार बढ़ जाता है और पर्याप्त मात्रा में उन्हें भोजन मिल पाता है। पौधे की जड़ों से भी तेजी से बहुत पोषक तत्व एब्जॉर्ब हो पाते हैं ह्यूमिक एसिड, क्योंकि ये न्यूट्रल पड़े पोषक तत्वों को एक्टिवेट कर देता है और सरसों की जड़ें ज़्यादा क्षेत्र में फैल जाती हैं, ज़्यादा क्षेत्र में फैली हुई जड़ों से ज़्यादा पोषक तत्व पौधे को मिल पाते हैं और पौधा मजबूत होकर ऊपर निकलता है, ठीक है। तो ह्यूमिक एसिड सरसों में लगाना बिल्कुल ना भूलें, एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से जरूर लगाएं। साथियों यहाँ पर जाइम ग्रेनुअल आप 10 किलोग्राम ले लीजिए। यहाँ पर जाइम आप किसी भी टाइप का ले सकते हैं, हालांकि अगर अच्छा जाइम होगा तो आपको अच्छे रिजल्ट जरूर देगा। सागर का आप ले सकते हैं या फिर आप टोकी ले लीजिए, टोकी जाइम बढ़िया है। यहाँ पर दयाल कंपनी का भी जाइम बहुत ज़बरदस्त आ रहा है और दूसरे बहुत सारे जाइम हैं जो कि आपके अमीनो एसिड बेस हैं, उनको आप लगा सकते हैं, उनसे आपको बढ़िया रिजल्ट जरूर देखने को मिलेंगे। तो एक जब ये बुरकाव के माध्यम से डोज लगा के आप पानी लगा देंगे तो आपके खेत में आठ दिन में बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेंगे। कुछ साथियों को यहाँ पर ज़्यादा भुरभुरी मिट्टी और ज़्यादा चिकनी मिट्टी में समस्याएं देखने को मिलती हैं, क्योंकि वो मिट्टी पानी ज़्यादा सोख लेती है। भुरभुरी मिट्टी में पौधा कमज़ोर हो जाता है, कुछ उकटा के से सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं, और जो चिकनी मिट्टी होती है उसमें पानी ज़्यादा भरने की वजह से पौधा पीला पड़ने लगता है। और जो सामान्य मिट्टी होती है उसमें अगर पानी लगने के बाद में ग्रोथ थोड़ी कम दिखाई दे रही है तो मैं आपको एक सॉल्यूशन बताता हूँ। क्या यहाँ पर आपको लेना है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, कितना, 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से कॉपर ऑक्सीक्लोराइड के साथ में आप 500 ग्राम यूरिया खाद मिक्स कर लीजिए और ह्यूमिक एसिड भी 500 ग्राम मिक्स करके एक स्प्रे लगा दीजिए। इससे क्या होगा, जैसे पिछले साल में पानी लगने के बाद जहां थोड़ा सा भी पानी भरा था तो वहां पौधे मर गए थे, है ना, बहुत बड़े स्केल पर फंगस देखने को मिली थी। इससे बचाव करने के लिए हमारे पास में ये विकल्प है कि पानी लगने के तुरंत बाद हमें एक स्प्रे के माध्यम से ये खाद देने हैं। यहाँ पर कॉपर ऑक्सी 250 ग्राम के साथ में आ, हमें वैलिडामाइसिन या कासुगामाइसिन 250 ml भी मिलाना ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके साथ में यूरिया खाद 500 ग्राम के साथ में ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम मिला के एक स्प्रे कर दीजिए। इससे आपके पौधे में आई हुई फंगस तुरंत रिड्यूस होगी और बहुत अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर पौधे के तने में जो पानी भरने की वजह से कमजोरी आ जाती है, पौधे की जड़ों पर फंगस बन जाती है, वो जड़ें स्वस्थ होकर अपने पोषक तत्व ले पाएंगी और पौधे को ऊपर ग्रोथ दे पाएंगी। साथियों ये जो ट्रीटमेंट है आपका पहले फूल बनने की अवस्था तक रहता है। कुछ साथी पूछना चाहते हैं कि अगर हमारे खेत में छिटपुट कहीं एक दो फूल निकला है और पौधे में फुटाव कम है तो क्या फूल तोड़ना सही रहता है? तो देखिए, अगर आपको लग रहा है कि पौधा फुटाव नहीं कर रहा है और सिंगल छिटपुट कहीं कहीं फूल दिखाई दे रहा है, उसे आप तोड़ सकते हैं, ठीक है। पीली सरसों में हालांकि अगर आप इस टाइप से ट्रीटमेंट करेंगे तो आपको पहले ही फुटाव बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि पीली सरसों में हर नोक पर आपको फुटाव दिखाई देगा, हर पत्ते के कॉर्नर पर फुटाव दिखाई देगा और ये पौधा भर के चलता है तो फूल भी आपको भर भरपूर दिखाई देगा और पौधे में फुटाव भी जबरदस्त देखने को मिलेगा। तो इस टाइप के ट्रीटमेंट से आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप यहाँ पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड के साथ में वेलिडामाइसिन या कासुगामाइसिन का स्प्रे दे देते हैं तो जब आप ऊपर फूल से फली बनने की अवस्था होती है उस अवस्था में फंगस देखने को आपको नहीं मिलेगी, तने में कहीं भी फफूंद के रोग दिखाई दे, नहीं देंगे और इससे आपकी फसल बढ़िया पकेगी। दूसरा, कुछ किसान भाई पूछना चाहते हैं कि अगर पहला पानी लगाने के बाद में फुटाव पर्याप्त नहीं हुआ है तो क्या हम पौधे को ऊपर ग्रोथ देने के लिए कुछ लगा सकते हैं? हाँ, यहाँ पर आप जीरो बावन चौंतीस ले लीजिए, ये आपके लिए बढ़िया खाद रहेगा और इसमें आप बोरॉन 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब का मिक्स कर लीजिए। एक किलोग्राम जीरो बावन चौंतीस में 100 ग्राम बोरॉन मिक्स करके आप स्प्रे दोगे तो ये आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देगा, फुटाव जबरदस्त देखने को मिलेगा, फूल भी बहुत बढ़िया बनेगा। क्योंकि जो सरसों की खेती होती है उसमें फूल से फल बनने में परागण बड़ा महत्वपूर्ण रह, रहता है और परागण की क्रिया बोरॉन के जरिए से बहुत अच्छी होती है, फली तंदुरुस्त बनती है और फली में दाने का भराव ज़्यादा अच्छा रहता है। और यदि आपको समय मिल पाता है पर्याप्त मात्रा में तो जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करने के बाद में जब आपकी छिटपुट फली कहीं बनने लगे तो आप जीरो जीरो पचास के साथ में सौ ग्राम बोरॉन दोबारा भी दे सकते हो, इससे और भी बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, फली का भराव ज़बरदस्त होगा और यहाँ पर आप जब स्प्रे करेंगे तो आपको गजब के रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात समझ पाए होंगे और जिन भी किसान भाइयों के खेतों में पहले कोई समस्या आई है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, उसका समाधान मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। साथियों, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दूसरे किसान भाइयों को ये वीडियो शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये एक ऐसी खेती है जिसमें हमें उत्पादन ज़्यादा मिलता है, रेट अच्छा मिलता है और तेल या कंटेंट भी बहुत ज़बरदस्त मिल जाता है। आशा करता हूँ आप इस वीडियो को दूसरे किसान भाइयों के साथ में शेयर करेंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।